Hello friends, स्वागत है आप सभी का। मैं ठीक होकर फिर से आपके सामने हाजिर हूँ। आपका बहुत बहुत धन्यवाद मुझे इतना सारा कमेंट करने के लिए। अभी भी मेरा गला थोड़ा ठीक नहीं हुआ है, इसलिए आवाज़ इधर उधर लगे तो मैनेज कर लेना। तो फिर चलिए नेक्स्ट एपिसोड का स्टार्ट करते हैं। रात में हानियो और सू खाना खाने के लिए आते हैं तो खाना देने वाले आदमी सू को अजीब नज़रों से देखने लगते हैं उसकी पापा की वजह से, और उसके सब्जी के अंदर एक बग रख कर पकड़ा देते हैं। सब्जी के साथ उसे कुछ भी नहीं दिया जाता। हानि उसके प्लेट में खाली सब्जी देखता है तो उसे अपना अपना खाना एक्सचेंज कर लेता है। ये देखकर उसके सब भाई बहन उन दोनों को ही चिढ़ाने लगते हैं। सबके खाना खत्म हो जाने के बाद हानियो उन दोनों खाना परोसने वालों का बाहर ही इंतजार कर रहा था। वो लोग आते हैं तो हानियो उनसे कहता है, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई सू को बुली करने की, उसके खाने में बग डालने की। वो लोग कहते हैं, उसके पापा ने हमारे इतने भाइयों को मार डाला और तुम चाहते हो कि हम उसके साथ अच्छा व्यवहार करें। वो एक कातिल की बेटी है, वो ये सब डिजर्व करती है। ये सुनकर हानियो उसके ऊपर टूट पड़ता है और उन्हें अच्छे से सबक सिखाकर कहता है, अगर फिर से सू को परेशान किया तो देख लेना तुम्हारा क्या हाल करूँगा। तो वो लोग उससे सॉरी कहकर वहाँ से भाग जाते हैं। सू हानियो को अपने लिए फाइट करते देखकर बहुत ही ज़्यादा खुश हो जाती है और अपने प्यार को अगले मुकाम तक ले जाने से खुद को रोक नहीं पाती और जाकर उसे किस कर लेती है। सू के ऐसे सडन किस से हानियो तो फुल्ली शॉक्ड ही हो गया था और उसके प्यार के इजहार से बहुत खुश भी था। अगली मॉर्निंग इनबाओ अपने पापा के साथ नाश्ता कर रही थी। अंकल उससे कहते हैं, तुम बहुत दिन तक बाहर रह गई हो, अब अपने घर वापस आ जाओ। इनबाओ कहती है, अभी नहीं आ सकती पापा, मैं चांग्यान का सोल वापस नहीं कर पाई हूँ, उसे लौटाने के बाद घर आ जाऊंगी। तो उसके पापा भी मान जाते हैं। इनबाओ अपने पापा को पेंडेंट के खोने की बात बताती है तो वो थोड़ा परेशान हो जाते हैं क्योंकि ये कोई आम सा पेंडेंट नहीं था। उस पेंडेंट में बहुत पावर थी। उसके नाना लोग इस पेंडेंट की हेल्प से पपेट किंग के पावर को कंट्रोल कर सकते थे। उसके पापा कहते हैं, वो पेंडेंट किसी गलत हाथ में नहीं पड़नी चाहिए वरना अनर्थ हो जाएगा। बट उन्हें क्या पता था कि वो तो गलत हाथों में लग ही गई है। अंकल इनबाओ से पूछते हैं, क्या तुम फॉक्स क्लान में किसी मैंगसू को जानती हो? इनबाओ मैंगसू नाम की किसी भी औरत को नहीं जानती थी और उनसे पूछती है कि क्यों पापा, आप आप उनके बारे में क्यों पूछ रहे हो? वो बताते हैं, पहले मैंगसू हमारी फ्रेंड हुआ करती थी, तुम बेमिंग में जाओ तो उस पर नज़र बनाए रखना, क्यों क्योंकि उसी ने ही सू अंकल को फॉक्स नीडल दिया था। अगर वो पेंडेंट उसके हाथ लग गया तो उसे उससे कंट्रोल नहीं किया जा सकता। इधर सू अंकल से आंटी मिलने आती है और उसे इनबाओ का पेंडेंट देते हुए कहती है कि ये पपेट किंग का ही एक ट्रैस है, इससे पपेट बनाया जा सकता है। उस पेंडेंट को पाकर सू अंकल बहुत ही ज़्यादा खुश हो जाते हैं, अब तो मैं फिर से पावरफुल बन जाऊंगा।
आगे सुहो अपने आदमियों के साथ जंगल में अंकल को ही ढूंढ रहा था। अंकल उनसे छिप रहे थे पर सुहो उन्हें पकड़ ही लेता है। बट अंकल इतनी जल्दी हार कहाँ से मानते, वो वो अपने बातों के जाल में उसे फंसा लेते हैं। उससे कहते हैं, मैं तुम्हें चांग्यान और इनबाओ से बदला लेने में हेल्प करूंगा। और फिर उसे यकीन दिलाने के लिए उसके सामने ही एक आदमी को पपेट बना देते हैं। ये देखकर सुहो भी उनकी बातों में आ जाता है और उन्हें बचाने के लिए रात में चुपके से अपने रूम ले आता है। सु अंकल बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर हो गए थे, इसलिए अपने पावर से खुद को ठीक करने लगते हैं। वो उनसे पपेट बनाने के तरीके को सीखना चाहता था, पर वो कहते हैं कि मैं अभी बहुत कमज़ोर हूँ, ठीक होने के बाद तुम्हें सिखा दूंगा। पर हुओ से तो सब्र ही नहीं हो रहा था, सोचता है कहीं ठीक होने के बाद उसने मुझे धोखा दे दिया तो, इसलिए उसके सो जाने के बाद उसके पास जाकर पेंडेंट को, को चुराने की सोचता है। पर सू अंकल अभी सोए नहीं थे, उठकर खड़े हो जाते हैं। हुओ उसे पेंडेंट मांगता है वरना उसे मार डालने की धमकी देता है, पर सू अंकल उसे देने से मना कर देते हैं तो हुओ उन पर हमला कर देता है। सू अंकल इतना कमज़ोर होने के बाद भी बहुत ही ज़्यादा पावरफुल थे और, और वो सुहो के ऊपर भारी पड़ने लगते हैं। हुओ की चीख सुनकर उसके पापा भी वहाँ आ जाते हैं और अंकल पर हमला कर देते हैं। आखिरकार हुओ अंकल का गला काट कर उसे मार डालता है। फिर उसके पापा को सबको बुलाकर लाने के लिए कहता है और उनके जाने के बाद चुपके से वो पेंडेंट अपने पास रख लेता है। सब लोग आकर देखते हैं कि सू अंकल तो वहाँ पर मरे पड़े थे। वो घबरा रहा था कहीं उसका भांडा ना फूट जाए। इन बाव बॉडी की अच्छे से जांच करती है। उस पेंडेंट वाले बड़े से घाव को देखकर उसे थोड़ा अजीब लगता है, बट हुओ उस बात को कवर कर लेता है। रात में हुओ उस पेंडेंट को अपने पावर से एक्टिवेट करने की कोशिश करता है। फिर इसे ट्राई करने के लिए बाहर जाकर एक आदमी को पपेट बनाने लगता है। तभी उसके पापा आकर उससे पेंडेंट छीन लेते हैं। उन्हें पहले ही उस पर शक हो गया था, इसलिए वो चुपके से उसका पीछा कर रहे थे। रूम आकर उसे समझाने लगते हैं कि तुम इस गलत राह पर मत चलो, इसका अंत बहुत भयानक होगा, अभी भी वक्त है, वापस लौट आओ। अब बहुत देर हो गई थी। वो लौटने के मूड में बिल्कुल भी नहीं था। उसके ऊपर तो ताकत का भूत सवार हो गया था और अपने पापा को रास्ते से हटाने के लिए उनके पेट में ही छुरा भोंक देता है। वो तो उन्हें मार ही डालने वाला था, पर उसके पापा कोशिश करके बाहर तक आ जाते हैं। तो उनकी आवाज़ सुनकर इनबाओ और चांग्यान भी बाहर आ जाते हैं और हुओ को अपने पापा को ऐसे मारते देखकर चांग्यान उसे दूर हटा देता है। सबके वहां पर आ जाने से हुओ वहां से भाग निकलता है। अंकल हुओ को पकड़ने के लिए अपने आदमियों को भेजने लगते हैं तो उसके पापा उन सबको रोक देते हैं और कहते हैं अब से उसका हमारे फैमिली से कोई भी लेना देना नहीं है। उससे बचाने के लिए उस पेंडेंट की बात को भी सबसे छुपा लेते हैं। अगले दिन सब लोग अपने अपने रास्ते निकल पड़ते हैं। चांग्यान और इनबाओ फिर से बेमिंग सिटी चले जाते हैं और बाकी सब क्विंसी सिटी वापस लौट आते हैं। सु भी हानियों के साथ क्विंसी सिटी चली जाती है।
फोक्स क्लान में आकर इनबाओ और चांग्यान बुक में से सोल को बाहर निकालने का तरीका ढूंढ रहे थे, बट उन्हें ऐसा कोई भी बुक नहीं मिलता। तो इनबाओ कहती है, क्या सारे पुराने बुक्स यहीं पर ही रखे जाते हैं? तो फोक्स कहता है, नहीं, और एक जगह है जहाँ पर पुराने बुक्स रखे जाते हैं। और इसी के साथ ही ये एपिसोड यहीं पर एंड होता है। Thanks for watching, stay connected, bye bye.